रात को सोने से पहले दो मिनट के लिए इस रेमेडी को अपने फेस पे अपलाई करके मसाज करके सो जाना और सुबह आपको आपकी स्किन पे देखने को मिलेगा ना मैजिक जी हाँ, अगर आपके चेहरे की जो स्किन है वो लूज हो रही है तो वो टाइट होने लग जाएगे चेहरे का कालापंद दाग शोन दया क्या द बुत शाके चैहरे की जो berva सोफ्ट सर्थ और मुलायम होने लग जाएगी चेहरे के skin भी healthy हो जाएगी तो guys आज के वीडियो में मैं आप सब के साथ में बहुत ही simple सी remedy share करने वाली हूँ तो वीडियो को last तक जरूर देखिएगा वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक जरूर कर दीजेगा So let's get it started तो सबसे पहले मैं यहाँ पर दिखा रही हूँ आपको अपनी skin जो मुझे काफी जादा healthy मैसूस होती है Soft है मेरी skin जो loose हो रही थी वो tight हो गई है Because इसके पीछे का reason है यह remedy जो आज मैं आप सब के साथ में share कर रही हूँ guys सबसे पहले यहाँ पर मैं ले रही हूँ glycerine और आज की remedy सिफ दो ingredients को मिला के ही बनानी है हमें और इसके लिए हमें किसी भी बावल या फिक कुछी भी चीज की जरूरत नहीं है सोने से पहले आपको इस remedy को अपने face पे apply करना है तो आप रोज रात को इस remedy को अपने हाथ पर ही बना सकते हो क्योंकि एक time के लिए ही बनाओगे तो जादा better होगा अच्छा result देखने को मिलेगा आप चाहो तो अच्छी quantity में बना करके रख सकते हो मैं एक time के लिए आपको यहाँ बना कर दिखा रही हूँ तो दो से तीन बून मैंने यहां पे glycerine लिया था और यहां पे थोड़ा साही मैंने अलोवीरा जेल लिया है अब इन दोनों को अच्छी तरीके से mix कर देंगे तो देखिए यह जो अलोवीरा जेल एंड ग्लीसरीन है यह दोनों remedy हमारी स्किन के लिए काफी जादा पावरफुल रेमेडी साबित होती है, क्योंकि इन दोनों ही रेमेडी से हमारे चेहरे पे जमी हुई जो गंदगी है, वो रिमूव होती है, टैनिंग रिमूव होती है, चेहरे पे चमक आती है, चेहरे का ग्लोव बढ़ता है, स्किन लूज जो अगर हो रही है, तो वो टाइ कुलेशन है जिस सकी कि हमारे स्कीन पे ग्लू बड़ता हैं तो इस तरिके से आपको उपके अपने फेस पह अपलाई करने के बाद हलके हलके हातों से दो से 30 मिनटके लिए मसाछ कर लेना और बब अपर आसपास के से आपको हलके हलके उंगली से मतलब लप करता हुए मसाच ड़िए जिस्से कि आखों की नीचे अगर जो धब्ब हो रहे होते हैं या फिर स्वैलिंग हो तिना आइस की वह की को ने लग जाती होर इस तरीके से आपको तोड़ा सारी करना जैसे आप तो इस तरीके से आपको इस डियाइवाई इस डियामेडी को ट्राय करने और अच्छे रिजल्ट पाने के लिए आपको यह रेमेडी को रोज अपलाई करने और सर्दियों का सीजन स्टार्ट हो गया ऐसे में हमारी स्किन काफी जादा रूखी बेजान हो जाती है और यहां प मसाज कर लेना है मसाज करने के बाद आप जब इस रेमेडी को अपलाई करने से काफी अच्छे रिजल्ट हमें मिलने वाले हैं तो एक बाद ट्राई जरूर करिएगा इस रेमेडी को और मुझे और फेस को वाश करने कि यह भी जरूरत नहीं है आपको राद बार अपने च इसको नर्मोर वाटर से वाश करिए और आप देखोगे आपकी स्किन काफी जादा हेल्दी होती चली जा रही है दिन बर दिन आपके चहरे पर चमक और गलो बढ़ता जाएगा तो इस तरीके से इस रेमेडी को आपको एपलाई करना और बहुत ही सिंपल सी रेमेडी आज मैंने आप सब के साथ में शेयर करिए सिर्फ दो इंग्रीडियन्स को मिला के आप अपने चहरे का गलो बढ़ा सकते हैं फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तिल दिन बुट बाई एंट टेक केर एवरिबडी लव यू आल बाई